First of all good morning to all of you. तो अपन देखते हैं लेक्चर नंबर 7 environmental engineering का। तो लास्ट लेक्चर में हमने फिजिकल वाटर क्वालिटी पैरामीटर के बारे में देखा था और उसमें हमने कौन-कौन सी, अ, फिजिकल वाटर क्वालिटी पैरामीटर्स देख चुके थे। सबसे पहले था हमारा कौन सा, सस्पेंडेड सॉलिड्स, ठीक है। और उसके बाद में फिर हमने क्या देखा, टर्बिडिटी। टर्बिडिटी के बाद में हमने देखा था क्या, कलर। तो नेक्स्ट हम देखते हैं फोर्थ नंबर, वो क्या है हमारा, टेस्ट एंड अडर। तो टेस्ट फोर नंबर डालेंगे हम, टेस्ट एंड अडर। तो टेस्ट एंड अडर क्या है भाई, जो हमारा पानी होता है ना, उसका जो टेस्ट है वो कैसा आता है हमारा, कैसा भी हो सकता है वो। अगर हमने उसको टेस्ट किया तो वो हो सकता है हमारा बिटर हो, थोड़ा कड़वा हो, हो सकता है खारा हो, ठीक है, सौर हो, सॉल्टी हो, तो इस प्रकार का कैसा भी। और एक हम कहते हैं ना मीठा पानी, तो मीठा पानी एक्चुअल में स्वीट नहीं होता। मीठा पानी का मतलब वो हमारा पोर्टेबल वाटर है, वो उसमें किसी प्रकार का कोई स्वाद नहीं है, उसको हम इजीली इनहेल कर सकते हैं। वो होता है हमारा मीठा पानी। मीठा पानी बिल्कुल स्वीट नहीं होता है, ठीक है। मीठे पानी का मतलब है उसमें जो खारा नहीं है वो हमारा, ना ही कड़वा है, उसी को अपन बोलेंगे मीठा पानी, ठीक। तो टेस्ट और अडर दोनों कोइंसिडेंटली एक साथ उत्पन्न होते हैं। अगर कहीं पर टेस्ट है तो अडर उत्पन्न होती है, अडर है तो टेस्ट, मतलब दोनों एक साथ ही उत्पन्न होते हैं 99%। अडर क्या है? अडर का मतलब होता है गंध, दुर्गंध, कि जो पानी है पानी से स्मेल आने लग रही है। अब स्मेल आने के कई सारे रीजन हो सकते हैं। हो सकता है कि जो हमारे घरों में पानी आ रहा है कहीं पर लीकेज हो, लीकेज के कोई पाइप लीकेज हो चुका है और आसपास की जो, आ, हमारी सीवर लाइन जा रही हो वो उस पानी के अंदर मिल जाए तो क्या हो जाएगा, हमारी बदबू आने लगेगी, ठीक है। या तो बदबू बेसिकली कहाँ से आएगी, ये आती है हमारे क्या, जो उसके अंदर कोई डिजॉल्व गैसेज उसमें इन्वॉल्व हो, ठीक है ना। तो अगर कोई डिजॉल्व गैसेज हमारे पानी के साथ घुल करके जा रही हैं तो पानी से स्मेल आएगी। और कब आएगी, उसमें कोई ऑर्गेनिक मैटर हो। ऑर्गेनिक मैटर सारे ही काम करता है। ऑर्गेनिक मैटर मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी। ऑर्गेनिक मैटर का मतलब क्या होता है, जो इजीली हमारे जिसके अंदर कार्बन कंटेंट हो और जो क्या हो बायोडिग्रेडेबल, मतलब जैसे हमारे एप्पल हुआ, एप्पल को आपने रख दिया 4 दिन तक तो क्या हुआ, वो सड़ने लगा, तो वो एक ऑर्गेनिक मैटर है एप्पल अपने आप ही को सड़ने लगा, धीरे धीरे क्या होगा, वो डिके हो जाएगा ऑटोमेटिकली। पत्ते हुए, ठीक है, और सब्जियां हुई हमारी, जो भी हम खाना पीना खाते हैं रसोई में, वो जो हमारा वेस्ट है सारा ऑर्गेनिक मैटर कैटेगरी में आता है। तो ऑर्गेनिक मैटर के कारण भी क्या होगा, ऑर्गेनिक मैटर है तो चार पाँच एक लिमिट के बाद वो अपने आप सड़ने लगेगा, डिके होने लगेगा, डिके होने लगेगा तो उसमें से बदबू आएगी, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जनरेट होंगे, सब सारे सारे काम होंगे हमारे किसके कारण, ऑर्गेनिक मैटर के कारण। तो ऑर्गेनिक मैटर के कारण भी टेस्ट अडर आता है और हमारी डिजॉल्व गैसेस के कारण आता है। और तीसरी चीज़ क्या होती है हमारी, जो टेस्ट है बेसिकली किसके कारण आएगा, जो हमारे सॉल्ट्स होते हैं ना। अब सॉल्ट का मतलब आप नमक मत समझना कि सॉल्ट का मतलब केवल नमक होता है। सॉल्ट का मतलब है हमारा कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम, पोटेशियम, सभी प्रकार के सॉल्ट्स हमारे, ठीक है ना। तो ये सारे सारे हमारे सॉल्ट अगर मौजूद, उसके कारण क्या होता है, हमारा उसका टेस्ट बिटर, कड़वा हो जाता है या फिर खारा आता है। तो ये सारी सारी चीज़ें हमारी किससे रिलेटेड, टेस्ट एंड अडर से रिलेटेड। तो पहले हम इसका वही जो हम पढ़ते हुए आए हैं सीक्वेंस, सबसे पहले अपन क्या देखेंगे, इसका ओरिजिन देखेंगे। तो ओरिजिन की अगर मैं बात करता हूँ तो टेस्ट और अडर जो है हमारा कहाँ से उत्पन्न होगा, ये अपना होता है डिसॉल्व गैसेस और डिसॉल्व गैसेस हो गया ऑर्गेनिक मैटर, ठीक, एंड मिनरल सॉल्ट्स जैसे कि sodium, calcium, magnesium, potassium, chloride, ये सब। दूसरी बात किसकी आती है, इफेक्ट की। तो अगर टेस्ट और अडर मौजूद है पानी में तो आप खुद ही सोचिए क्या प्रभाव पड़ेगा। अगर हम जिस पानी को पी रहे हो उसमें बदबू आ रही है और उसका टेस्ट क्या खा रहा है, तो क्या साइकोलॉजिकल इफेक्ट पड़ता है कि यार इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ है पानी में, तो हम उस पानी का यूज़ नहीं करते हैं। तो इसके कारण बेसिकली क्या होता है हमारा साइकोलॉजिकल इफेक्ट, ठीक। सी क्या आता है हमारा, मेजरमेंट। अब ये मेजरमेंट क्या होता है, <clears throat> किस तरह से करेंगे, तो टेस्ट और अडर का मेजर कैसे करेंगे भाई। टेस्ट का तो अपन इजीली बता सकते हैं टेस्ट करके चक्कर कि भाई जो हमारा वाटर है वो खारा है, ठीक है, या वो कैसा है हमारा स्वीट है, या हमारा वो बिटर है, कड़वा है, वो तो हम बता देंगे। बात आती है अडर की गंध की, तो गंध को हम किस तरह से यूनिट दें। हम बदबू तो आ रही है उसमें, अब हमारे पास दो, अ, सैंपल हैं, वाटर सैंपल, दोनों से बदबू आ रही है, तो हम क्या कहेंगे कि यार इससे ज़्यादा बदबू आ रही है, इससे कम आ रही है, तो ज़्यादा कम ही बोल सकते हैं। लेकिन अगर मेरे को पर्टिकुलर क्वांटिटी बताने कि भाई कितनी ज़्यादा आ रही है, जैसे मान लीजिए दो बीम है, दोनों बीम पर लोड लग रहा है, एक पर तो लग रहा है हंड्रेड किलो न्यूटन, एक पर लग रहा है एक हज़ार किलो न्यूटन, तो हमारे माइंड में साफ साफ पिक्चर क्लियर हो रही है कि भैया इस पर लग रहा है एक हज़ार किलो न्यूटन, एक हज़ार का मतलब क्या है, इससे दस गुना ज़्यादा लग रहा है, तो हमारे माइंड में एक पिक्चर बन चुकी है इसकी। लेकिन ऐसे पिक्चर नहीं बन पा रही कि इसमें ज़्यादा बदबू आ रही है, इसमें कम बदबू आ रही है। अरे हमें कोई क्वांटिटी तो बताओ भाई कि बदबू की कोई क्वांटिटी बताओ, तो हम कैसे ज्ञात करते हैं एक्चुअल में। तो इसको ज्ञात करने का जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो तो भैया होता है ऑस्मोस्कोप, ठीक। और इसको अपन ज्ञात, इसको अपन, अ, किस तरह से अपन रिप्रेजेंट करते हैं, इसको अपन रिप्रेजेंट करते हैं थ्रेशोल्ड अडर नंबर के द्वारा। क्लियर है कि टी ओ एन के द्वारा कैसे निकलते हैं अपन थ्रेशोल्ड अडर नंबर को, वो अपन देखते हैं। तो पहले मैं एक लाइन लिख देता हूं इसके अंदर, <clears throat> इसे ऑस्मोस्कोप द्वारा ज्ञात किया जाता है। वह अडर को Threshold odour number, short में क्या बोलते हैं, टन, द्वारा व्यक्त करते हैं। ठीक है भाई, इसको द्वारा अपन इसको व्यक्त करते हैं। अब बात आती है कि अपन किस तरह से निकालेंगे इसको, उसको निकालने का तरीका समझिए आप। तो सबसे पहले तो हम क्या लेते हैं, एक एक्स मिलीलीटर का हमने ले लिया एक टेस्ट सैंपल, उसमें हमने क्या मिला दिया, वाई एम एल का अडर फ्री डिस्टिल्ड वाटर मिलाते चले गए। तो इन दोनों को मिला दिया हमने, तो हमें एक जो रिजल्टेंट प्राप्त हुआ है उसको क्या बोलेंगे, initial diluted sample X plus Y M L. इसमें हम क्या है जोड़ते चले जाएंगे, plus Y M L X plus N dot Y M L final diluted sample. Initial, देखो भाई समझो कि हम किस तरह से निकालते हैं। तो हमारा था इनिशियल टेस्ट सैंपल। सबसे पहले जो एक बोतल ले लिया, मान लीजिए हमने एक बोतल पानी ले लिया जिसमें बदबू आ रही है, उस पानी में हमने क्या किया, वो एक्स एम एल था, कितना भी हो सकता है, मैंने उसको एक्स लिख दिया। उसमें हमने क्या किया, वाई एम एल, कुछ हमने एक, एक पानी और लिया जो क्या है हमारा डिस्टिल्ड वाटर है और अडर फ्री है, उसमें कोई किसी प्रकार की गंध नहीं आ रही, उन दोनों को हमने मिला दिया। ये तो था initial test sample, test sample था ये हमारा, और उसमें हमने क्या मिला दिया, एक डिस्टिल्ड वाटर का सैंपल हमने मिला दिया, दोनों मिल गए तो ये क्या डाइल्यूट हो चुका है, डाइल्यूट का मतलब घुल चुका है हमारा। तो ये जो बना ये क्या बना, X plus Y M L.
ठीक है। और ये क्या कहलाएगा, इनिशियल डाइल्यूटेड सैंपल। ये जो है हमारा, ये कौन सा है, इनिशियल डाइल्यूटेड सैंपल है। उसमें हमने वाई एम एल और मिला दिया, वाई एम एल हमने जैसे ही इन दोनों को मिलाया तो क्या होगी, इसकी बदबू कम हो जाएगी। क्यों कम हो जाएगी, पहले भाई एक लीटर से बदबू आ रही थी, अब उसके अंदर एक लीटर और मिला दिया तो वॉल्यूम क्या हो गई ज़्यादा, तो बदबू क्या हो गई हमारी, कम हो गई। हमने क्या किया, लेकिन वो खत्म नहीं हुई, हमने वाई एम एल और मिला दिया। अब हमने देखा स्मेल करके तो अभी भी बदबू आ रही है, हमने वाई एम एल और मिला दिया। ऐसे हम मिलाते चले गए, मिलाते चले गए, मिलाते चले गए, कब तक, जब तक कि वो अडर रिमूव ना हो जाए। तो इसमें हमने क्या किया, x plus N into Y, मतलब एक्स एम एल तो था ही स्टार्टिंग का, प्लस में जितनी बार आपने वो मिलाते गए हो वो इतना अपना ये वॉल्यूम इकट्ठा हो चुका है। तो ये जो हमारी वॉल्यूम थी, ये कौन सा सैंपल है हमारा, फाइनल डाइल्यूटेड सैंपल, कि भाई अब जो है हमारा प्रोसीजर खत्म हो चुका है, इसमें से बदबू निकल गई, अडर रिमूव्ड, ठीक है ना। तो अब ये जो रेशो है ना एंड बटे फर्स्ट का, ये रेशो ही हमारा क्या कहलाता है, T O N, threshold odour number. तो थ्रेशोल्ड अडर नंबर अपना क्या होता है, फाइनल डाइल्यूटेड सैंपल अपॉन में इनिशियल टेस्ट सैंपल, इन दोनों का रेशो हमारा क्या कहलाता है, टी ओ एन। तो एक्चुअल में क्या रिप्रेजेंट कर रहा है वो भी अपन देख लेते हैं। तो ये क्लियर है कि नहीं, फिर से बोल देता हूं मैं क्या करते हैं अपन। पहले अपन ने एक टेस्ट सैंपल लिया, इसमें बदबू आ रही है, दूसरा डिस्टिल्ड वाटर लिया, दोनों को मिला दिया, एक सिंगल क्या बन चुका है, इनिशियल डाइल्यूटेड सैंपल बन गया। अब हम इसको स्मेल करेंगे, बदबू आ रही है तो हमने और मिला दिया डिस्टिल्ड वाटर, फिर हमने स्मेल किया, फिर और मिला दिया। कब तक करेंगे हम ऐसा, जब तक कि उसमें से बदबू रिमूव ना हो जाए। जैसे ही बदबू रिमूव हो चुकी है उस सैंपल को हमने नोट कर लिया कि भाई टोटल जो वॉल्यूम है अब इसकी हो चुकी है एक हज़ार एम एल, और स्टार्ट में कितना था ये हमारा सौ एम एल, तो एक हज़ार बटे सौ करेंगे कितना आया हमारा दस, तो दस क्या है इसका T O N, threshold odour number. इस तरह से अपन टी ओ एन निकालते हैं। अब हमारा जो एक्चुअल में जो, जो लिमिट होती है इसकी वो वन टू थ्री टन होती है, टन टी ओ एन, ठीक है। तो वन तो क्या होती है हमारी एक्सेप्टेबल, वन तक तो कोई दिक्कत नहीं है, और थ्री क्या है इसकी कॉज टू रिजेक्शन, थ्री से ऊपर नहीं होनी चाहिए इन एनी केस। लेकिन कोड हमें क्या कहता है कि जो हमारी, अ, टेस्ट और ऑर्डर है ना वो एग्रीएबल होना चाहिए। एग्रीएबल का मतलब क्या है भाई, लिमिट में होना चाहिए कि हाँ मैं इसको पानी पी सकता हूँ, ठीक है ना, उस कंडीशन पे होना चाहिए। अब एग्रीएबल का मतलब ये नहीं है कि भाई मैं तो बदबू झेल सकता हूँ तो मैं तो एग्री कर रहा हूँ कि हाँ ठीक है, वो नहीं, कॉमन सभी कम से कम पचास लोगों से अपन कहें कि भाई इसको आप देखिए, इसको आप इनहेल कीजिए, स्मेल कीजिए, ये एग्रीएबल है कि नहीं, सभी कह रहे हैं एग्रीएबल है तो वो एग्रीएबल है, अदरवाइज नहीं है। तो आप इसको उतार लो, फिर मैं आपको टी ओ एन का रेशो लिखवा देता हूँ। इसको उतारेंगे, मैं इसे मिटाता हूँ। हाँ भाई, तो अपना जो टी ओ एन होता है एक्चुअल में क्या होता है, फाइनल डाइल्यूटेड सैंपल अपॉन में इनिशियल टेस्ट सैंपल, ठीक है, ये होता है टन। डी अगर मैं बात करता हूँ लिमिट की तो दो लिमिट होती हैं ऑलरेडी पता है, एक्सेप्टेबल और दूसरा कॉज टू रिजेक्शन। एक्सेप्टेबल कितनी होती है, जनरल लिमिट तो है one ton to three ton. तो कोड हमें क्या कहता है कि जो ये है एग्रीबल होनी चाहिए इसमें। एग्रीबल का मतलब सभी लोग एग्री करने चाहिए, इतनी इसमें टेस्ट ऑर्डर होना चाहिए। और वैसे क्या है जनरल लिमिट इसकी one ton to three ton. अब देखो, एक तो आपको इसमें याद रखना है कि ये जो बेस में है ना इनिशियल टेस्ट सैंपल है। इनिशियल टेस्ट सैंपल का मतलब जो आपने जिसका टेस्ट करो, जो आपने लिया था ना एग्जांपल में हंड्रेड एम एल, हंड्रेड के बाद में आपने हंड्रेड और मिला दिया तो आपका क्या बन गया टू हंड्रेड एम एल। तो ये तो था इनिशियल टेस्ट सैंपल, और ये जो बना है ये इनिशियल डाइल्यूटेड सैंपल। तो डाइल्यूटेड नहीं आएगा बेस में, बेस में क्या आएगा ये कि जो एंड की चीज़ आ रही है ना, आपने इसमें सौ और मिला दिया, कितना हो गया तीन सौ, और मिलाते चले गए, आपने कितना कर दिया ये हज़ार एम एल तक कर दिया। तो ये क्या हमारा फाइनल डाइल्यूटेड सैंपल। तो ये रेशो किसका है एक हज़ार बटे सौ बराबर कितना आया दस। यही क्या है हमारा टी ओ एन। तो आपको याद क्या रखना है कि ये क्या है स्टार्ट में इनिशियल टेस्ट सैंपल है, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है क्योंकि ये गलती हो जाती है उसके अंदर आपको ये भी दे के रखेगा, आपको इसका भाग नहीं देना, आपको इसका भाग देना है इनिशियल टेस्ट सैंपल का। अब बात ये कि ये बता क्या रहा है, तो देखो आपने इस एग्जाम्पल में टी ओ एन कितना आया दस आया, तो दस क्या बता रहा है, दस ये बता रहा है कि ये जो पानी है ना हमारे पास जो सैंपल है ये क्या है, दस बार डाइल्यूटेड करेंगे ना तब जाकर के इसकी बदबू खत्म होगी। तो अब आप ये बताइए किसी का टी ओ एन ज़्यादा है किसी का कम है, तो जिसका कम है वो ठीक है भाई। भाई किसी का मान लो टी ओ एन की वैल्यू कितनी है वन, वन का मतलब क्या है कि ऊपर नीचे दोनों चीज़ें सेम आ रही है, कि सौ एम एल तो वो था हमारा सैंपल, सौ ही आपने वो मिला दिया, बदबू खत्म, तो बहुत बढ़िया है ऐसा सैंपल, क्लियर है कि नहीं। तो ये होता है टी ओ एन के बारे में बात। और बात है जनरल लिमिट इसकी कितनी होती है वन टू थ्री टन, लेकिन हमें कोड क्या कहता है I S दो दस पाँच सौ क्या कहता है हमें कि जो इसकी लिमिट है कैसी होनी चाहिए हमारी, ये एग्रीबल होनी चाहिए उसके अंदर। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, आप ही उतार लेंगे। अपन नेक्स्ट बात करते हैं किस चीज़ की, वो नेक्स्ट आता है हमारा physical water quality parameter last, वो है टेम्परेचर। कौन सा है ये, फिफ्थ है हमारा टेम्परेचर। अब भैया टेम्परेचर का ओरिजिन क्या होता है? ओरिजिन क्या है? टेम्परेचर जो है पानी का वो है जो अपन को नीचे से मिल रहा है, टेम्परेचर वो है। जो ग्राउंड वाटर हमने निकाला, मान लो इसका टेम्परेचर 40 डिग्री तो है तो है ही। बात आती है तो इसका ओरिजिन तो कुछ होगा नहीं, ओरिजिन तो हम कुछ लिख ही नहीं सकते, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इसके इफेक्ट की तो वही साइकोलॉजिकल इफेक्ट है इसका। टेम्परेचर ज़्यादा है तो हम नहीं पियेंगे, कम है तो हम उसको एग्री कर सकते हैं, लेकिन कम टेम्परेचर हम जो सर्दियाँ हैं उसमें हम इतना एग्री नहीं करेंगे। बात आती है इसके लिमिट की और मेज़रमेंट की, तो मेज़रमेंट तो भैया इसका कैसे किया जाता है? थर्मोमीटर के द्वारा किया जाता है टेम्परेचर मेजरमेंट। और लिमिट क्या होगी इसकी? 10 डिग्री से 25 डिग्री, मतलब 10 डिग्री तो होती है एक्सेप्टेबल या डिजायरेबल लिमिट होती है इसकी 10 डिग्री कि 10 डिग्री पर पानी को भेजो, लेकिन कॉस्ट टू इजेक्शन क्या है हमारी 25 डिग्री सेंटीग्रेड, तो 25 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक किसी भी कीमत पे नहीं होना चाहिए, ये हमारे टेम्परेचर की लिमिट होती है। टेम्परेचर में मैं लिख देता हूँ आपको। अब देखो इसके इफेक्ट क्या पड़ते हैं वैसे, तो इसमें तो मैं डायरेक्टली केवल एक तो लिखूंगा इफेक्ट। अगर पानी का टेम्परेचर 10 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ता है, मान लो एक तो टेम्परेचर है 20 डिग्री सेंटीग्रेड, 20 से अब कितना हो गया 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर उसका हो चुका है। तो 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होने पर, मतलब 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ने पर जो बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ है ना वो कितने गुना बढ़ जाती हैं, वो बढ़ जाती हैं भाई 10 गुना बढ़ जाती हैं, 2 गुना बढ़ जाती हैं, ठीक है ना। तो दुगनी हो जाती है उनकी जो एक्टिविटी है। एक्टिविटी का मतलब क्या होता है कि मान लो कोई एप्पल था जो हमारा 20 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है हमारे रूम का, उसमें हमने एक एप्पल रख दिया, तो वो जो एप्पल था ना वो 10 दिन में ख़त्म हो रहा था, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको खा रहे थे और 10 दिन में जाकर के उसको ख़त्म कर रहे थे। लेकिन अगर उसी एप्पल को आपने कमरे में रखा हुआ है और टेम्परेचर आपने 20 की जगह 30 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया, 10 डिग्री बढ़ा दिया, तो जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी है दुगनी हो जाएगी, उसको खाने की जो रेट है ना वो दुगनी हो जाएगी, मतलब एप्पल 10 दिन की जगह 5 दिन में ही ख़त्म हो जाएगा। 5 में हो गया 20 में, भाई दुगनी हो गई तो जल्दी ख़त्म हो जाएगा ना, 5 दिन में ही ख़त्म हो जाएगा। तो ये उसका इफेक्ट होता है। तो पानी के अंदर अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म है और अगर आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो क्या है उसका इफेक्ट ये पड़ेगा कि बहुत जल्दी से ही वो चीज़ों को डिके करने लगेगा, ख़त्म करने लगेगा। तो ये तो है इसका इफेक्ट, मैं लिख देता हूँ इसे। पानी का टेम्परेचर 10 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ने पर बायोलॉजिकल एक्टिविटी 2 गुना बढ़ जाती है।
तो लिमिट की बात करूं, डिज़ायरेबल लिमिट जो होती है इसकी वो तो होती है कितनी, आ, दस डिग्री सेंटीग्रेड। और कॉज टू रिजेक्शन बोलो या फिर कहो मैक्सिमम पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड, तो ये इसकी लिमिट होती है। तो ये था अपना टेम्परेचर। तो कुल मिलाकर के टेम्परेचर भी हमारी कौन सी वाटर क्वालिटी पैरामीटर है, फिजिकल के अंदर ही आएगा। लेकिन अगर हम बात करते हैं किसकी, केमिकल वाटर क्वालिटी पैरामीटर की, तो केमिकल वाटर क्वालिटी पैरामीटर अपने कौन कौन से होते हैं वो अपन देखते हैं। अब मैं इसे मिटाता हूँ, तो फिजिकल अपने कंप्लीट हो चुके हैं, तो अपन बी पार्ट देखेंगे अपना। आप इसको उतार लेंगे, मैं इसे मिटाता हूँ। अब बात आती है हमारे डिजॉल्व सॉलिड्स की। तो डिजॉल्व सॉलिड कौन से होते हैं हमारे, देखो भाई हमने सॉलिड्स पढ़े थे, हमारे दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है हमारा सस्पेंडेड, दूसरा होता है डिजॉल्व सॉलिड। तो सस्पेंडेड सॉलिड तो वो होते हैं हमारे जो हमारे पानी के अंदर सस्पेंशन में होंगे, सस्पेंशन का मतलब बीच में होंगे, ठीक है। लेकिन डिजॉल्व कौन से हैं जो हमको मतलब दिख रहे हैं वो तो सस्पेंडेड सॉलिड हो गए हमारे। डिजॉल्व जो घुले हुए हैं, जैसे नमक है, नमक सॉलिड था, पानी में डाला, घोल दिया, घुल गया, अब हमको नहीं दिख रहा वो। क्या कब दिखेगा, जब पानी को आप कंप्लीट को इवेपोरेट कर दोगे तब जा करके वो पेंदे में बैठा हुआ दिखेगा। तो डिजॉल्व सॉलिड हमारे कौन से पैरामीटर के अंदर आएंगे, हमारे केमिकल या फिजिकल? भाई फिजिकल में तो वो आते हैं जो हमको फिजिकली सेंस कर सकते हैं, देख सकते हैं, सूंघ सकते हैं, चख सकते हैं, तो इनको हम देख तो सकते ही नहीं है। तो हमारे कौन सी कैटेगरी में आएंगे, केमिकल वाटर क्वालिटी पैरामीटर के अंदर आएंगे, इसलिए हम डिजॉल्व सॉलिड को केमिकल के अंदर पढ़ते हैं। तो डिजॉल्व सॉलिड का जो ओरिजिन है वो क्या होगा भाई, मिनरल सॉल्ट्स हैं जो हमारे, वो हो गया, ठीक है। इनऑर्गेनिक मैटर से जो आता है, इनऑर्गेनिक मैटर पत्थर है हमारा, पत्थर के थ्रू ही पानी आ रहा, तो पत्थर में काफ़ी सारे हमारे मिनरल्स होंगे, वो मिनरल्स क्या है, पानी के साथ बहते बहते पानी में घुल गए भाई हमारे। जो हमारी चट्टानें होती हैं जहाँ से पानी आ रहा है तो वहाँ पर मिनरल्स तो होंगे, सॉइल में मिनरल होंगे, पत्थर में मिनरल्स होंगे, वो मिनरल ही हमारे पानी के अंदर घुल जाते हैं, तो वही हमारे डिजॉल्व सॉलिड्स होते हैं, ठीक है ना। तो हमारा ओरिजिन इसका क्या हो जाएगा, Inorganic matter comma mineral salts from rock and soil. अब इनके कारण इफेक्ट क्या पड़ता है, तो डिजॉल्व सॉलिड कौन कौन से होंगे मालूम है आपको? देखो Na plus, Cl minus, ठीक है, और कौन से हो गए हमारे Ca plus two, Mg plus two, K plus, सारे के सारे एस आर प्लस फोर, सारे हमारे क्या है मिनरल सॉल्ट्स हैं। तो जब ये मौजूद हैं आयंस हमारे पानी के अंदर, तो क्या करेंगे हमारे पानी को भाई, एल्कलिनिटी भी उत्पन्न होगी, बेसिस जो अपनी एसिडिटी भी उत्पन्न होगी। अगर पानी के अंदर सी ओ टू ये क्या है, सी ओ माइनस टू है या सी ओ है ओनली, ठीक है, ये हुआ है सी ओ टू है, कार्बन मोनो कार्बन डाइऑक्साइड, कोई सी भी गैस है, और H C O three minus. तो ये अगर हमारे carbonate bicarbonate C O three minus two, C O three minus two, ये सब कुछ अगर मौजूद है ना पानी में, तो देखो पानी की जो है पीएच बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है। पीएच बढ़ेगी तो एल्कलिनिटी, घटेगी तो हमारी एसिडिटी। पीएच भी हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। तो ये सारे सारे सॉलिड्स क्या कर रहे हैं अल्टीमेटली हमारे पानी की एसिडिटी बढ़ा रहे हैं, एल्कलिनिटी भी, अ, प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसके अंदर हार्डनेस भी उत्पन्न कर रहे हैं। हार्डनेस किसके कारण होती है? मल्टीवैलेंट कैटायंस के कारण। जिन, अ, जो भी आयंस के ऊपर प्लस वन से अधिक पावर होती है, वो सारे के सारे आयन क्या करते हैं, हमारी हार्डनेस को उत्पन्न करते हैं। क्या होती है वो तो फर्दर देखेंगे, छोटा सा समझिए अभी। तो इसके कारण क्या हो रहा है, डिजॉल्व सॉलिड के का-, जो अपने जितने भी अपने डिजॉल्व सॉलिड्स हैं उनके कारण ही कंप्लीट जो प्रॉब्लम्स हो रही है पानी के अंदर, सारे डिजॉल्व सॉलिड के कारण हो रही है। हार्डनेस हुई हमारे, फ्लोराइड भी डिजॉल्व सॉलिड की कैटेगरी में आता है। सब कुछ हमारे क्या केमिकल जितने भी वाटर क्वालिटी पैरामीटर होते हैं वो डिपेंड ही किस पर करते हैं, डिजॉल्व सॉलिड्स पर करते हैं। तो इसमें मैं लिख देता हूँ आपको इसके इफेक्ट क्या होंगे, एल्कलिनिटी कॉमा एसिडिटी व हार्डनेस, ये सारी सारी प्रॉब्लम्स इसमें होती हैं। किसके कारण? डिजॉल्व सॉलिड्स के कारण। मेजरमेंट की बात करते हैं कि अपन इसका मेजरमेंट कैसे करेंगे। तो भैया इसका मेजरमेंट करने के लिए हमें एक टेक्निक की ज़रूरत होती है। क्या करते हैं हम, हमारे पास एक टेस्टर होता है, डाई आयोनिक टेस्टर। तो इसको ज्ञात करने के लिए अपन स्पेसिफिक कंडक्टिविटी निकालते हैं, किसकी? पानी की। तो कंडक्टिविटी क्या होती है हमारी? सुचालकता।
पानी है ये जिसमें हमको डिजॉल्व सॉलिड निकालने हैं। ये मेरे पास टेस्टर है, इस टेस्टर को पानी में डालूंगा, इसको ऐसे घुमाऊंगा, घुमाऊंगा तो पानी के अंदर जब डिजॉल्व सॉलिड हैं जो मैंने लिखे थे, तो इनके ऊपर क्या आ रहा है, मुक्त इलेक्ट्रॉन है। तो मुक्त इलेक्ट्रॉन है तो क्या होगा, जैसे ये जो टेस्टर है ना, ये मशीन होती है, एक तरह का टेस्टर होता है, जैसे हमारे घर में टेस्टर होता है ना, हम क्या करते हैं उसको उसमें सॉकेट में डालते हैं तो उसमें लाइट जलती है, पता चलता है भाई करंट आ रहा है उसके अंदर, ठीक है। ऐसे ही होता है, हमारे एक टेस्टर होता है निडल टाइप का सा, वो एक वायर से कनेक्टेड होता है और वो आगे सामने क्या होता है, हमारा डिजिटल मीटर होता है। तो हम क्या करते हैं, उसको घुमाते हैं, तो जैसे जैसे जो आयंस है पानी में जो मौजूद, वो इस टेस्टर से जब टकराएंगे ना, तो क्या होगा, एक करंट प्रोड्यूस होगी और वो करंट क्या है हमारी उसके अंदर आ जाएगी डिजिटल मीटर में स्पेसिफिक कंडक्टिविटी के रूप में, कि विद्युत सुचालकता कितनी है, ठीक है ना, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के रूप में वो दिखाने लगेगा हमको। तो हमें पता क्या चल रहा है, हम जैसे ही वो पानी लिया, पानी में हमने इसको स्टर किया, घुमाया इस तरह से, तो जितने भी आयन से टकरा रहे थे, तो हमें क्या पता चल रहा है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी पता चल रही है। इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, इसका मतलब क्या है कि भाई उस पानी के अंदर हमारे सॉलिड्स मौजूद हैं। भाई डिसॉल्व सॉलिड मौजूद हैं तभी तो वो टकरा रहे हैं, टकरा रहे हैं तभी तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी आ रही है। तो ऐसे मेरे को ये तो पता चल गया कि इसके अंदर क्या चीज मौजूद है, डिसॉल्व सॉलिड मौजूद है, लेकिन कितने मौजूद है ये मुझे पता नहीं चला। मुझे एक रेंज भी पता चल सकती है, कैसे भाई, मान लो ये मैंने ऐसे घुमाया और उसकी वैल्यू क्या आ रही है, कम आ रही है, तो समझ जाऊंगा इसमें कम है। लेकिन अगर उसकी वैल्यू ज़्यादा आ रही है तो मैं समझ जाऊंगा इसके अंदर डिजॉल्व सॉलिड की वैल्यू क्या है, ज़्यादा है। लेकिन मैं ये पता नहीं कर पा रहा हूँ कि एग्जैक्टली वैल्यू कितनी है, कि 100 है, 20 ppm है, 30 ppm है, कुछ नहीं पता। तो एक मोटा मोटा आइडिया क्या लेते हैं कि जो हमारी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की वैल्यू आई है ना कैलकुलेट होकर के, उसका 65% हमारे सॉलिड्स इसके अंदर मौजूद हैं, ऐसा मानते हैं अपन। तो अपन इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को किससे गुणा कर दें, 0.65 से अगर अपन गुणा कर देते हैं तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, डिसॉल्व सॉलिड। अब हम इस चीज़ पर क्वेश्चन मार्क नहीं लगा सकते कि सर जीरो पॉइंट पैंसठ ही क्यों लिया, जीरो पॉइंट पचपन ले लेते। भाई उन्होंने क्या किया है, इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया है, हम केवल पढ़ रहे हैं। तो बात आती है, लेकिन इस चीज़ का जवाब अपन दे सकते हैं, इस चीज़ पर क्वेश्चन मार्क भी लगा सकते हैं कि सर ये कम क्यों ले रहे हैं, उतना ही क्यों नहीं लिया। भाई कम इसलिए ले रहे हैं, हो सकता है कि जो आप ऐसे घुमा रहे हो तो वो जो पार्टिकल था वो इसे टकराया, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी इसमें दर्शाने लगा वो, और फिर ये घूम करके आया दोबारा इसी पार्टिकल से टकरा गया, तो दोबारा टकराएगा तो वो तो दोबारा दिखाएगा, तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी तो ज़्यादा दिख रही है अपन को, जबकि सॉलिड तो वही सिंगल था, सिंगल दो बार टकरा गया। तो अपन क्या मानते हैं कि जितनी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी आ रही है ना उसके केवल 65% ही इसके अंदर मौजूद हैं, वही टकरा रहे हैं बार बार। क्लियर है कि नहीं? इसलिए अपन उससे कम मानते हैं। तो इस तरह से अपन क्या ज्ञात करते हैं, डिसॉल्व सॉलिड को ज्ञात करते हैं। तो किसके आधार पर ज्ञात करते हैं, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के आधार पर ज्ञात करते हैं, with the help of di ionic tester. ये जो टेस्टर था ना, ये कौन सा था, डाई आयोनिक। आयोनिक का मतलब आयन से बना हुआ, ठीक है ना। तो भाई मेजरमेंट में मैं लिखता हूं इसका मेजरमेंट डाई आयोनिक टेस्टर के द्वारा किया जाता है। ठीक है भाई, इस टेस्टर के द्वारा इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को ज्ञात करते हैं, जिसके आधार पर डिसॉल्व सॉलिड को ज्ञात किया जाता है। ठीक है भाई, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसमें ज्ञात करते हैं भाई? माइक्रो mho per centimetre at the rate 25 degree centigrade. ये इसकी यूनिट होती है। इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को 0.65 से गुणा करने पर डिसॉल्व सॉलिड्स की मात्रा पीपीएम में प्राप्त होती है। तो भैया dissolve solids is equals to 0.65 into में इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसमें निकालते हो आप? माइक्रो mho per centimetre at the rate 25 degree centigrade. और ये किसमें निकलती है हमारी? पीपीएम में।
ठीक है भाई, तो इस तरह से हम क्या निकालते हैं, डिजॉल्व सॉलिड को निकालते हैं। ये यूनिट लिखी हुई है मैंने। तो डिजॉल्व सॉलिड कैसे निकालेंगे अपन, जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी निकल के आई है ना, उस इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसमें निकलती है, माइक्रो मो पर सेंटीमीटर 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर, उसको हम जीरो पॉइंट पैंसठ से गुणा करेंगे तब जाके हमारा क्या प्राप्त होगा, डिजॉल्व सॉलिड, किसमें, पीपीएम या मिलीग्राम पर लीटर के अंदर। तो हम इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को पहले ही पढ़ चुके हैं, कहाँ पे, वाटर रिसोर्स इंजीनियरिंग के इरिगेशन पार्ट के अंदर यूनिट नंबर वन में, जब हमने कंसंट्रेशन ऑफ टोटल साल्ट्स देखा था, वहाँ पे वहाँ लिखा था इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कितनी होती है हमारी, उसके बारे में हमने लिखा था, वहाँ पर हमने इसको यूज़ किया था। इस तरह से अपन मेजरमेंट करते हैं किसका, डिजॉल्व सॉलिड्स का। अब हम बात करते हैं किस चीज़ की, इसके बाद में इसकी लिमिट की। तो लिमिट कितनी होती है, जो हमारी सस्पेंडेड की होती है ना भैया, वही किसकी होती है हमारे डिजॉल्व सॉलिड्स की। डिजॉल्व सॉलिड को आपने देखा होगा, जो हमारे घरों में अपन जनरली यूज़ करते हैं, टी डी एस, टी डी एस बोलते हैं। तो टी डी एस का मतलब क्या होता है, टोटल डिजॉल्व सॉलिड। तो पानी की क्वालिटी होती है ना टी डी एस, वो टोटल डिजॉल्व सॉलिड ही होता है। तो आप इसको मिटाएंगे और इसकी जो फोर्थ थिंग है that is limit, limit के बारे में बात करते हैं इसकी। तो भाई जो इसकी लिमिट होती है डी पॉइंट लिमिट, मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ 500 मिलीग्राम पर लीटर से 2000 मिलीग्राम पर लीटर। तो इसकी कितनी होती है भाई, 500 मिलीग्राम पर लीटर से 2000। 500 तो क्या है इसकी एक्सेप्टेबल और 2000 क्या है कॉज टू रिजेक्शन। ठीक है, तो अपना जो पहला पॉइंट था ये भी कंप्लीट हो चुका। अपन दूसरा पॉइंट देखते हैं chemical water quality parameter that is, तो आप इसको उतार लें भाई, मैं इसे मिटाता हूँ। तो दूसरा पॉइंट जो है इसका वो है पीएच। तो पीएच क्या है, पीएच जो है ना भाई जस्ट एक स्केल होता है, पावर ऑफ हाइड्रोनियम आयन अपन इसको बोलते हैं। तो ये क्या होता है, एक स्केल होता है जो, अ, एसिडिटी और, अ, बेसिसिटी दोनों को बताता है। क्लियर है कि नहीं? तो एसिडिटी और एल्कलिनिटी, अम्लीयता क्षारीयता दोनों को बताता है हमारा ये स्केल। तो इस स्केल के आधार पर ही अपन इन दोनों चीज़ों को बाइफिकेट करते हैं। बेसिकली तो ये क्या बताता है, केवल हाइड्रोनियम आयन की उपस्थिति कितने प्रेजेंट है, हाइड्रोनियम आयन जो होते हैं हमारे एच प्लस आयन, उसकी कॉन्सेंट्रेशन, उसकी मात्रा को बताता है। ठीक है, लेकिन उसके आधार पर ही अपन ओ एच माइनस आयन की, अ, जो मात्रा है उसको भी ज्ञात कर सकते हैं। कैसे करते हैं वो अपन देखते हैं। तो पीएच क्या होता है, जस्ट एक power of hydronium ion. PH का मतलब क्या है, पावर ऑफ हाइड्रोनियम आयन। कौन से आयन होते हैं भैया, पानी के पास दो ही आयन है, H plus और ओ एच माइनस, मिलके क्या बनाते हैं, एच टू ओ।
इसके बारे में लिखते हैं अपन। पानी की पीएच उस पानी में मौजूद H plus ion की मात्रा को दर्शाती है। इसे पीएच स्केल द्वारा व्यक्त किया जाता है, जिस स्केल की सहायता से लिक्विड की एसिडिटी व एल्कलिनिटी ज्ञात की जाती है।
देखिए अगर हम बात करते हैं आगे तो पीएच क्या हमारी पानी की पीएच उस पानी में मौजूद H plus ion की मात्रा को दर्शाती है। पीएच एक्चुअल अपन निकालते कैसे, मैं अभी बताऊंगा अभी आपको। देखो pH is equals to minus log base ten H plus ion. तो जो हमारे H plus ion है ना, H plus ion कौन से होते हैं हमारे, हाइड्रोक्सी, हाइड्रोनियम बोलो इसको, चाहे आप हाइड्रोजन आयन बोलो, एक ही बात होती है हमारी। तो हाइड्रोजन आयन जो है हमारे वो किसमें, उनकी मात्रा होनी चाहिए मोल पर लीटर में, मिलीग्राम पर लीटर नहीं, मोल्स पर लीटर। मोल्स पर लीटर में आपने उसकी मात्रा पुट करी यहाँ पे H plus ion की, भाई कोई भी हमारा लिक्विड है उसके पास जितने भी H plus ion है उसकी मात्रा हमने यहाँ पर पुट करी, उसका हमने क्या लिया, लॉग बेस टेन, लॉगरिथम लिया हमने और उसको हमने क्या नेगेटिव माइनस से हमने गुणा किया, तो जो भी वैल्यू आ रही है वो पीएच बता रही है। पीएच का मतलब ही क्या होता है, पावर ऑफ हाइड्रोजन या हाइड्रोनियम आयन। क्लियर है कि नहीं? तो इसको इस तरह से हम निकालते हैं। तो किसके आधार पर निकाला जा रहा है, H plus ion की जो मात्रा है, कंसंट्रेशन है, उसके आधार पर अपन निकाल पा रहे हैं। क्लियर है कि नहीं? तो उसको अपन स्केल पर व्यक्त करते हैं, जिसे स्केल की सहायता से लिक्विड, इसे पीएच स्केल द्वारा व्यक्त किया जाता है। तो पीएच स्केल कैसे व्यक्त करते हैं अपन, पीएच स्केल जो होता है अपना जीरो से लेकर चौदह तक होता है, बचपन में पढ़ाया हमने। तो पीएच स्केल होता है zero one two three four five six seven eight nine ten thirteen fourteen. मान लीजिए हमारे H plus ion की जो मात्रा है वो है कितनी, दस की पावर माइनस जीरो मात्रा है। ठीक है भाई, इसकी मात्रा कितनी है, दस की पावर माइनस जीरो है, मतलब दस मिली, दस मोल्स पर लीटर उसकी मात्रा है हमारे पानी के अंदर। तो दस मोल पर लीटर उसको दस की पावर माइनस जीरो हम लिख सकते हैं अपन। तो दस की power minus zero mole per litre है, इसका हमने लॉग ले लिया बेस टेन, तो इसका लॉग लोगे तो क्या आएगा, minus log base ten ten.
ठीक है ना। तो इस तरह से, और ये जीरो क्या है अपना आगे आ जाएगा, ये जो पावर होती है ना, पावर लॉग के अंदर कहाँ आ जाती है, आगे आ जाती है, जीरो इंटू में लॉग बेस टेन इंटू में टेन, मतलब माइनस, भाई देखो ये माइनस है पावर, ये माइनस जीरो, लॉग की प्रॉपर्टी क्या रहती है, जो भी पावर होती है ना वो आगे आती है, मतलब जो ये होता है ना लॉग एम की पावर एन, तो इसका लॉग क्या होगा, एन इंटू लॉग एम, ये होता है इसका लॉग। क्लियर है क्या नहीं? तो ऐसे ही अगर हम देखते हैं इस वाले का लॉग क्या होगा, तो माइनस जीरो जो है वो हमारा पहले ही आ जाएगा आगे की तरफ। कैसे आएगा देखो, बराबर, तो हमको पी एच निकालनी है, माइनस तो पहले से लग ही रहा है एक ये वाला, और ये इससे अपना एक माइनस जीरो और गुणा हो गया, और अंदर क्या बचा केवल बेस टेन इंटू टेन, तो minus zero minus into minus zero कितना हो गया, zero, minus minus plus zero से जीरो हो गया, और log base ten by ten की वैल्यू कितनी होती है वन, तो जीरो एक से गुणा करें कितनी वैल्यू आएगी, जीरो आएगी। इसका मतलब जिस पानी में H plus ion की मात्रा दस की पावर माइनस जीरो है, ठीक है, उस पानी की पीएच कितनी होगी, जीरो होगी। तो वही तो दिखाया हमने। तो जीरो, और उल्टा भी बोल सकते हैं जीरो पीएच है तो उसमें आयंस कितने हैं, दस की पावर माइनस जीरो। भाई जो पीएच है इसके आधार पर अगर आप कंसंट्रेशन निकालना चाह रहे हो तो दस की पावर माइनस जो भी पीएच की वैल्यू है वो रख दो, इतने उसके अंदर हाइड्रोजन आयन है। और अगर हाइड्रोजन आयन पता है, पीएच निकालना है तो minus log base ten H plus ion ऐसे कर दो। जैसे और समझ लेते हैं अपन एक, मान लीजिए मेरे पास जो कोई लिक्विड है उसके अंदर जो H plus ion है उसकी मात्रा कितनी है, दस की पावर माइनस छः है, और मुझे क्या निकालनी है, उसकी पीएच निकालनी है। तो पीएच कैसे निकालूंगा मैं कि पीएच बराबर minus log base ten, ten की पावर माइनस छः, मतलब मुझे H plus ion की मात्रा पता थी, तो मैंने क्या किया, ये कर दिया मैंने। अब ये जो लॉग की प्रॉपर्टी कारण माइनस छः जो है वो आगे आ जाएगा, माइनस इंटू में माइनस छः log base ten into ten, ठीक है। तो यहाँ से जो वैल्यू आ रही है कितनी आ रही है, माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस का six, log base ten ten कितना होता है वन, तो ये वैल्यू कितनी आ गई छः, तो पीएच कितनी हो गई भाई, पीएच हो गई छः। कहने का मतलब क्या है, जिस पानी में, जिस लिक्विड में जो H plus ion है उसकी मात्रा दस की पावर माइनस छः है ना, उसकी पीएच कितनी है, छः है, ठीक। और अगर मैं उल्टा बोलूं कि मेरे को अगर पीएच पता है और मात्रा निकालनी है तो क्या होगा, अगर मैंने बोला कि छः है किसी की पीएच तो बताओ कितनी उसके अंदर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्ट्स है, तो छः पीएच है तो क्या कर देंगे, दस की पावर माइनस में उसको पीएच की वैल्यू को पुट कर दो आप, तो दस की पावर माइनस छः मोल पर लीटर क्या उसमें H plus ion है, तो आप ये चीज़ निकाल सकते हो। तो ये मैंने स्केल बनाया है, तो ये स्केल एक्चुअल में क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, पीएच केवल और केवल H plus ion की सांद्रता को दिखा रहा है, H plus ion की मात्रा को दिखा रहा है। तो पीएच मैंने लिख दिया इसके लिए, और ये क्या है, H plus ion किसमें है, मोल पर लीटर में। तो अगर जिसकी पीएच जीरो है, H plus ion कितने होंगे, दस की पावर माइनस जीरो, जिसकी पीएच वन है दस की पावर माइनस वन, टू, दस की पावर माइनस टू। तो ये वैल्यूज है सारी किसकी, H plus ion की, एज पर पीएच, पीएच के आधार पर।
तो आपको दिख रहा है, आप बताओ इस पूरे के पूरे वैल्यूज़ में एक तो है H plus ion की मात्रा दस की पावर माइनस ज़ीरो, एक है दस की पावर माइनस चौदह, तो कौन सी वाली वैल्यू ज़्यादा है? जिसकी माइनस की पावर कम है वो वाली वैल्यू ज़्यादा है। तो माइनस की पावर कम किसकी है? इसकी। और H plus ion जो होते हैं ना भाई, वो डायरेक्टली किस चीज़ को अफेक्ट करते हैं? एसिडिटी को, एसिडिटी को बढ़ाते हैं। और जो ओ एच माइनस आयन होते हैं वो किसको? क्षारीयता को, एल्कलिनिटी को बढ़ाते हैं। इतनी बात क्लियर है कि नहीं? H plus ion किसको बढ़ाएंगे? एसिडिटी को। ओ एच माइनस किसको बढ़ाएंगे? हमारे एल्कलिनिटी को बढ़ाएंगे। तो अब आप देखिए ये वाली मात्रा ज़्यादा है, ये वाली मात्रा कम है, इसका मतलब एसिडिटी कैसे बढ़ रही है? इस तरह से बढ़ रही है। मैक्सिमम कितनी एसिडिटी है इसकी? तो मैक्सिमम एसिडिटी कौन से वाटर की होगी? जिसकी पीएच कितनी है? जीरो। तो कम पीएच होने पर एसिडिटी बढ़ती है। क्लियर है क्या नहीं? तो ये अपनी छोटी सी बात थी किस चीज़ से लेकर के, ये थी हमारे एसिडिटी और एल्कलिनिटी से लेकर के। तो अभी तो मैंने आपको केवल एक पार्ट बताया है। अब देखो भाई, पानी के पास हमारी दोनों चीज़ होती है, H plus plus O H minus. मतलब अगर ये ज़्यादा हो तब तो क्या है, हमारा दोनों की मात्रा बराबर है, तब तो एच टू ओ पानी बन जाता है, मतलब न्यूट्रल हो जाता है, सॉल्यूशन हमारा न्यूट्रल हो जाता है, उसमें ना तो अम्लीयता है ना ही क्षारीयता है, ठीक है। और अगर ये वाली मात्रा बढ़ गई तो क्या बढ़ेगी? एसिडिटी। ये मात्रा बढ़ गई तो एल्कलिनिटी। ये आपको मैंने बता दिया। अब क्या है, अगर मेरे को H plus पता है तो क्या मैं उस सॉल्यूशन के अंदर ओ एच माइनस आयन को निकाल सकता हूँ? बिल्कुल निकाल सकता हूँ। कैसे निकालेंगे? देखो जैसे पी एच होता है ना, ऐसे ही क्या होता है, पी ओ एच होता है, मतलब power of hydronium ion, power of hydroxyl ion, इन दोनों की जो वैल्यू होती है ना वो चौदह होती है। क्लियर है कि नहीं? पहली चीज़ तो ये। और अगर मैं बात करता हूँ केवल कंसंट्रेशन की, तो H plus ion और ओ एच माइनस आयन जो है ना, उन दोनों का जो गुणनफल होता है वो होता है दस की पावर माइनस चौदह। ये दोनों चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है। क्लियर है कि नहीं? पहली चीज़ तो क्या थी हमारी कि जो हमारा H plus ion है वो पी एच और पी ओ एच की वैल्यू कितनी, चौदह होती है। तो अब आप देखिए, मुझे H plus ion पता है, मान लो दस की पावर माइनस छः है मोल पर लीटर, और मुझे क्या निकालना है, ओ एच माइनस आयन निकालना है। तो कैसे निकालूंगा? इन दोनों की सहायता से मैं निकालूंगा। क्लियर है कि नहीं? तो देखो, चाहे आप इसका यूज़ करो इस वाली इक्वेशन का, इसमें देखो H plus O H minus ion दोनों का जो योग गुणनफल है कितना, दस की पावर माइनस चौदह होता है। तो H plus कितना, दस की पावर माइनस छः है ना, गुणा ओ एच माइनस बराबर दस की पावर माइनस चौदह। तो ओ एच माइनस कितना हो गया, ये उधर चला जाएगा तो दस की पावर माइनस चौदह गुणा दस की पावर प्लस का छः, भाई ये नीचे जाएगा तो फिर कितना हो गया, ये ये नीचे जाएगा दस की पावर माइनस छः, माइनस छः ऊपर जाएगा दस की पावर प्लस छः, तो ये माइनस चौदह प्लस छः कितना हो गया, ओ एच माइनस बराबर दस की पावर माइनस आठ मोल पर लीटर।
क्लियर है भाई? तो मतलब अगर किसी पानी के पास जो H plus ion है दस की पावर माइनस छः है तो उसकी O H minus ion कितने होंगे? दस की पावर माइनस आठ होंगे। और दस की पावर माइनस आठ होने का मतलब क्या है? जैसे यहाँ से अगर मैं बोलूँ कि किसी के पास दस की पावर माइनस छः मोल पर लीटर क्या है H plus ion, तो उसकी पी एच कितनी है? छः है। ऐसे ही किसी के पास ओ एच माइनस आयन दस की पावर माइनस आठ है तो पी ओ एच कितनी है? आठ है उसकी पी ओ एच। क्लियर है क्या नहीं? तो आपने देखो आठ और छः, तो पी एच तो कितनी है? छः, इस वाले केस में पी ओ एच कितनी है? आठ, दोनों का योग कितना है? चौदह, ये तो होता है। तो भाई पी एच और पी ओ एच का जो योग है दोनों कितना होता है हमारा? चौदह होता है। और H plus ion और ओ एच माइनस आयन का जो गुणनफल होता है वो होता है दस की पावर माइनस चौदह मोल पर लीटर। क्लियर है क्या नहीं? तो अपने पास ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके आधार पर अपन दोनों चीज़ निकाल सकते हैं। तो उसी आधार पर मैंने इस पीएच स्केल पर दर्शा दिया, इस तरफ तो मैंने H plus ion को, इस तरफ मैंने O H minus ion को। तो देखो जिसके पास H plus ion कितने हैं, दस की पावर माइनस जीरो है, तो O H minus ion कितने होंगे, यहाँ से निकाल लो ना आप भाई। H plus कितना है? जीरो, तो ओ एच कितना हो गया, ये नीचे जाएगा तो वही दस की पावर माइनस चौदह। अगर ये दस की power minus P H one है तो उसमें H plus ion कितने, दस की पावर माइनस एक, और ये अगर दस की पावर माइनस एक है तो ये दस की पावर माइनस तेरह, क्योंकि मेरे को जो गुणनफल है दस की पावर माइनस चौदह बनाना है ना। और अब देखो ये दो है तो ये दस की पावर माइनस दो, तो ये दस की पावर माइनस बारह, बारह और दो चौदह हो गए ना, ये दस की पावर माइनस तीन, माइनस ग्यारह, माइनस चार, माइनस दस, माइनस पाँच, माइनस नौ, माइनस छः, माइनस आठ, माइनस सात, माइनस सात। अब इस वाले केस में क्या हो गया भाई, दोनों ही चीज़ें जो है हमारी वो इक्वल हो चुकी, दस की पावर माइनस सात और दस की पावर माइनस सात, दोनों की ही कंसंट्रेशन बराबर हो चुकी है। मतलब H plus ion और O H minus ion exactly equal हो चुके हैं, तो वो कंबाइंड फॉर्म में क्या बनाएंगे, H two O, पानी बना दिया, और वो क्या हमारा न्यूट्रल वाटर। तो जो न्यूट्रल पानी होता है उसकी जो सांद्रता होती है हमारी क्या होती है, ये क्या है अपना न्यूट्रल वाटर। तो ये वाली बात आपको क्लियर हुई होगी, ठीक है। अब देखो, अब इससे आगे की और बात करते हैं हम। न्यूट्रल वाटर हो गया ये हमारा, उससे आगे हम देख रहे हैं तो ये दस की पावर माइनस आठ। अब देखो आपको मालूम है कि माइनस में पावर अगर बढ़ती है तो वो वैल्यू घटती जाती है अपने आप। मतलब देखो ये पावर माइनस में कम है, ये ज़्यादा है, तो ये वाली वैल्यू तो ज़्यादा है और ये वाली वैल्यू कम है। अब आपने देखा कि इसमें ये वैल्यू ज़्यादा है और ये वाली वैल्यू, ये पावर सॉरी ये पावर ज़्यादा है तो ये वैल्यू कम है, पावर कम है माइनस में तो वैल्यू ज़्यादा है। तो ओ एच माइनस आयन की जो वैल्यू है कैसे बढ़ रही है, यहाँ तो कम है यहाँ पर ज़्यादा है, इसमें उल्टा हो रहा था। तो कुल मिला के एसिडिटी एसिडिटी कब कहाँ से कहाँ की ओर बढ़ेगी, ऊपर से नीचे की ओर अपन बढ़ेंगे, मतलब अपन जीरो से लेके चौदह की तरफ चलेंगे ना, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस चौदह ग्यारह बारह तेरह चौदह, तब तो एल्कलिनिटी बढ़ती जाएगी, क्षारीयता। और अगर हम उल्टा चल रहे हैं, चौदह से यूं चल रहे हैं, तो जितनी कम पीएच होगी, जितनी कम पीएच होगी उतने ही ज़्यादा H plus ion होंगे, मतलब उतनी ही ज़्यादा उसकी एसिडिटी होगी। क्यों? क्योंकि H plus ion क्या करते हैं, एसिडिटी को प्रोड्यूस करते हैं, और OH माइनस आयन किसको प्रोड्यूस करते हैं, एल्कलिनिटी को। क्लियर है कि नहीं? तो इन दोनों ही चीज़ों के आधार पर मैंने कंप्लीट टेबल बना दी है, और जो मैंने दो टर्म्स बताई थी ना वो ही हमारी इंपॉर्टेंट थी, उन दोनों को मैं लिख देता हूँ अभी आपको। तो आप इसको उतार लेंगे भाई, ये अपना पीएच स्केल था, मैं इसे मिटाता हूँ। देखो इसी के नीचे अपन क्या लिखेंगे, नोट के रूप में लिख लेते हैं, चलो, या फिर पॉइंट के रूप में ऐसे लिख देंगे, H plus ion acidity increase करते हैं, OH माइनस आयन एल्कलिनिटी इंक्रीज करते हैं। पीएच जो होता है वो होता है minus log base ten H plus ion, और पी ओ एच जो होता है वो क्या होता है, माइनस, ये होता है P O H, P H plus P O H का योग कितना होगा, फोर्टीन, और last point H plus into O H minus ion जो है उन दोनों का गुणनफल कितना होता है, दस के पावर माइनस चौदह। ठीक, तो इन दोनों के आधार पर अपन निकालते हैं कि H plus ion O H minus ion दोनों का गुणनफल कितना होगा हमारा, दस की पावर माइनस चौदह होगा। क्लियर है? तो ये पांचों पॉइंट अपने लिए इंपॉर्टेंट है, जितने पॉइंट है ये। अब अपन इसके आधार पर एक दो क्वेश्चंस करके देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो क्वेश्चन से पहले अपन इसकी सारी चीज़ें लिख लेते हैं पहले एक बार, है ना। तो पीएच के बारे में भाई देखो, अपने वही चार चीज़ पढ़ रहे हैं अपन, एक तो ओरिजिन पढ़ रहे हैं, ठीक, उसके बाद में अपन क्या पढ़ रहे हैं, ओरिजिन के बाद में उसके इफेक्ट क्या होते हैं, तो इफेक्ट भी लिख लेते हैं पहले, इफेक्ट के बाद फिर मेजरमेंट लिखेंगे, मेजरमेंट के बाद अपन लिमिट लिखेंगे, उसके बाद फिर अपन क्वेश्चंस करेंगे। तो मैं इसे मिटा दे, इसे यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या इसके बाद में इसके अब यहाँ पर देखो पॉइंट्स नहीं लिख रहा हूँ मैं, क्यों नहीं लिख रहा हूँ पॉइंट्स? क्योंकि देखो ओरिजिन तो हमने कुछ लिखा ही नहीं ए बी सी डी करके, ठीक है ना, तो डायरेक्टली लिखा था, ऐसे ही मैं इफेक्ट लिख रहा हूँ। तो इफेक्ट क्या होते हैं हमारे, इफेक्ट के बारे में बात करूँ तो अगर हमारी पीएच कम है तो क्या चीज़ बढ़ेगी? पीएच कम होने पर एसिडिटी बढ़ेगी, पीएच अधिक होने पर एल्केनिटी बढ़ेगी। और एसिडिटी अगर मौजूद है पानी में तो वो क्या, क्या उत्पन्न करती है पानी के अंदर? अगर भैया एसिडिटी मौजूद है ना तो उसके कारण हमारे एक तो होगा कोरोजन और एक क्या होगा ट्यूबरकुलेशन। और अगर एल्केनिटी मौजूद है तो स-, जो हमारा सेडिमेंटेशन या बोलो, पार्टिकल डिपोजिशन बोलो, या फिर हम क्या कहेंगे उसे ट्यूबरकुलेशन इनक्रस्टेशन। तो इन चारों चीज़ों के बारे में बता देता हूँ आपको। तो इसके कारण इफेक्ट क्या क्या पड़ते हैं हमारे, देखो पीएच कम होने पर एसिडिटी बढ़ती है, जिससे कोरोजन व ट्यूबरकुलेशन होता है। पीएच बढ़ने से एल्केलिनिटी बढ़ती है, जिससे इनक्रस्टेशन व पहले लिख देता हूँ मैं एक बार, समझा दूंगा।
देखो भाई, अब हम देखते हैं वन बाय वन। पीएच जो है अगर हमारी वो कम होती है तो एसिडिटी क्या होती है, बढ़ती है, क्योंकि पीएच कम का मतलब क्या है, एच प्लस आयन की मात्रा ज़्यादा, एच प्लस आयन की मात्रा ज़्यादा का मतलब एसिडिटी बढ़ जाती है। और इसके कारण क्या होता है, हमारे जो पाइप है ना, पाइप या जो भी मेटल से पानी हमारा बह रहा है, उसमें क्या होगा, कॉरोजन होगा, जंग लगेगी, और क्या हुआ, ट्यूबरकुलेशन। तो जंग क्या है हमारा और ट्यूबरकुलेशन क्या है? ट्यूबरकुलेशन का मतलब होता है जो हमारे मेटल होते हैं ना, मेटेलिक जो आयन होते हैं, जैसे हमारा एफ ई प्लस टू हुआ, एफ ई प्लस थ्री हुआ, तो ये आयन्स क्या होते हैं, जब पीएच कम होती है तो डिपॉजिट हो जाते हैं हमारे जो सरफेस है ना, सरफेस, सरफेस पर हमारे जम जाते हैं। तो जंग लगने का मतलब केवल ये नहीं है कि भैया आपने देखा होगा कि जंग लगने का मतलब क्या है, उस पर रेड रेड सी एक पपड़ी सी बन जाती है। तो दोनों चीज हो रही है उसके अंदर, जंग कोई अलग से बाहर से थोड़ी ना लग रही है कि बाहर से कोई चीज आई उसके ऊपर लग गई, नहीं, उसी मेटल की रस्टिंग हो रही है, वही मेटल के ऊपर कोई चीज डिपॉजिट हो रही है, चिपक रही है, और वही मेटल की जो परत है वो हट भी रही है साथ में, उसको कहते हैं अपन जंग लगना। आपने देखा होगा उसमें कहीं पर भी आपने जंग देखी होगी तो बुरादा बुरादा सा बन जाता है, तो वही मेटल वो कुछ तो उसके ऊपर डिपॉजिट हुआ है, डिपोजिशन के कारण क्या हो रहा है, वो जो मेटल है रस्ट होने लगा, झड़ने लग रहा है, फूल करके पपड़ी बन करके, उसी को बोलते हैं जंग लगना, कि जंग लग चुकी, कॉरोजन। ट्यूबरकुलेशन वर्ड का मतलब क्या है, केवल इतना सा है कि जो हम उस पानी के अंदर जो मेटल्स, मेटेलिक आयन है ना, जैसे F E plus two, F E plus three, वो क्या है, एसिडिटी की कंडीशन में जम जाते हैं, ठीक है, जैसा आपने पाइप में देखा होगा ना, जो वो हमारे आयन्स जम जाते हैं, उसी को बोलते हैं ट्यूबरकुलेशन। और अगर आयन को अगर हम हटा दें और हम कहें कि भाई पानी जो है बह रहा है उसके अंदर कोई सिल्ट पार्टिकल्स हैं, या कहा जाए सी ए प्लस टू और एम जी प्लस टू, ये मेटेलिक आयन नहीं है, ये किसी मेटल के आयन नहीं है डायरेक्टली, ये वैसे सिर्फ नॉर्मल आयन है हमारे। तो अगर ये आयन अगर हमारे उस पर पाइप पर जम रहे हैं तो उसे अपन ट्यूबरकुलेशन नहीं कहेंगे। वो भी देखो पार्टिकल्स का सतह पर जमना है, ट्यूबरकुलेशन जो है वो भी पार्टिकल्स का सतह पर जमना है, इनक्रस्टेशन भी हमारा क्या है, पार्टिकल्स का सतह पर जमना। लेकिन ये कौन से पार्टिकल होते हैं, ये होते हैं मेटेलिक पार्टिकल, ये होते हैं नॉर्मल पार्टिकल्स। क्लियर है कि नहीं? तो मेटेलिक पार्टिकल अगर जम रहे हैं पार्ट हमारे पाइप की सरफेस पर, तब तो बोलेंगे ट्यूबरकुलेशन, और अगर हमारे नॉर्मल पार्टिकल्स जम रहे हैं, सिल्ट पार्टिकल्स जम रहे हैं, तो अपन उसको क्या कहेंगे, इनक्रस्टेशन। तो इनक्रस्टेशन कब होता है, जब पीएच हमारी ज़्यादा हो जाती है, मतलब एल्कलिनिटी की कंडीशन में। तो वही चीज़ लिखा है हमने, पीएच बढ़ने से एल्कलिनिटी बढ़ती है, जिससे इनक्रस्टेशन व सिल्ट डिपोजिशन होता है। सिल्ट डिपोजिशन का मतलब क्या होता है, पार्टिकल्स का डिपॉजिट हो जाना, बस उसे बोलते हैं अपन।
नेक्स्ट आता है अपना psychological effects on human being. PH अगर बढ़ती है या घटती है तो साइकोलॉजिकल इफेक्ट, भाई पानी जो है बहुत अम्लीय आ रहा, पता नहीं क्या मिला के भेज रहे हैं वो, क्षारीय आ रहा, पता नहीं क्या मिला के भेज रहे हैं, तो साइकोलॉजिकल इफेक्ट पड़ता है और हम पानी का यूज़ नहीं करते हैं। तो ये होते हैं पीएच के हमारे क्या इफेक्ट्स। अगर बात करता हूँ मेजरमेंट की, तो इसका मेजरमेंट पोटेंशियोमीटर के द्वारा किया जाता है, जो मीटर बेसिकली केवल क्या बताता है, H plus ion की कंसंट्रेशन को बताता है। और एक बार हमें H plus ion पता चला कि उसमें कितने H plus ion है, उसके आधार पर अपन क्या निकाल सकते हैं, उसकी पीएच निकाल सकते हैं। मान लो दस की पावर माइनस सात हमारे क्या है, उसमें H plus ion है, तो पीएच कितनी होगी उसकी, सेवन हो गई, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट आती है लिमिट, तो लिमिट जो होती है इसकी एक्सेप्टेबल जो है साढ़े छः तक, सात तो क्या है, वैसे तो सात होनी चाहिए, एग्जैक्टली सात मिलता नहीं है, तो सात से कितना कम, लास्ट साढ़े छः तक, साढ़े छः से और नीचे चलेगी तो अम्लीयता बढ़ती जा रही है, वो खतरनाक है हमारे लिए। और अगर हम क्षारीयता की तरफ जा रहे हैं तो वो भी खतरनाक है, लेकिन क्षारीयता को थोड़ा बहुत हम झेल सकते हैं, अम्लीयता को तो बिल्कुल नहीं झेल सकते। तो देखो आप सात से कितना नीचे गए, ये था हमारा सात, तो सात से अगर हम देख रहे हैं तो ये तो है हमारा साढ़े छः और ये कितना है हमारा, ये है हमारा साढ़े आठ। तो देखो सात से डेढ़ तो बढ़ रहे हैं और घट कितना रहे हैं, केवल पॉइंट पाँच, क्योंकि भाई अम्लीयता हमारे लिए खतरनाक है, तो वो थोड़ी कम हमने लिमिट की हुई है और उसकी हमने क्या की हुई है ज़्यादा। तो साढ़े छः से आठ के बीच में हम पानी को एक्सेप्टेबल है पीएच, और अ-, लेकिन, अ, कॉज टू रिजेक्शन, मतलब अगर कोई ऑल्टरनेट सोर्स नहीं है तो साढ़े छः से नीचे पाँच तक झेल लें क्या, नहीं, वो क्या है, नो रिलैक्सेशन, कोई रिलैक्सेशन नहीं है, यही फिक्स है बस, सिंगल लिमिट दे रखी है साढ़े छः से साढ़े आठ, ना तो साढ़े छः से कम होना चाहिए ना ही साढ़े आठ से ज़्यादा। क्लियर है कि नहीं? अगर ऑल्टरनेट सोर्स नहीं है तो भाई पानी छोड़ दो पीना, ये है बात। तो आप इसको उतार दीजिए, फिर अपन इसके क्वेश्चंस करते हैं एक दो जो आते हैं उस प्रकार के। मैं इसे मिटाता हूँ, पहले तो आप देखो ये उतारेंगे, उसके बाद वो उतारेंगे। क्लियर है क्या नहीं? मैं इसे मिटा देता हूँ। अब देखो इन दोनों, इनके आधार पर, इनके आधार पर क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है ना, कैसे क्वेश्चन पूछते हैं वो अपन देखते हैं। अब करते हैं अपन क्या, इसका क्वेश्चन करते हैं। Question number one, a water have pH value of five, then calculate its pOH comma H plus ion and OH minus ion concentration.
तो भाई गिवन क्या है, पीएच बराबर पाँच। क्या क्या पूछ रहा है, ये कह रहा है उस पानी की पी ओ एच बताओ, H plus ion बताओ, ओ एच माइनस आयन बताओ। बता देते हैं भाई, पी एच बराबर पाँच है, since P H plus P O H बराबर चौदह, देयरफॉर पी एच कितनी है पाँच, चौदह, तो पी ओ एच कितना हो गया, ये हो गया भैया अब नौ, आ गया P O H. P H पता है, पी ओ एच पता चल गई। अब एच प्लस और ओ एच माइनस आयन बताने हैं अपन को, तो हम जानते हैं सिंस पी एच बराबर minus log base ten H plus, P H कितना है पाँच है, minus log base ten H plus, minus इधर गया, अपन को एच प्लस निकालना है, माइनस इधर गया। अब देखो लॉग जो होता है ना, ये हो गया अपना, आप इस चीज़ को समझो एक बार, लॉग कहीं पर लगा हुआ है ना और आप उसको उधर भेजोगे तो लॉग नीचे ही तो आएगा। लॉग नीचे का मतलब क्या है, एंटी लॉग, और एंटी लॉग का मतलब होता है दस की पावर माइनस, ठीक है ना, दस की पावर, दस की पावर में चला जाता है। मतलब जैसे अगर इधर तरफ पाँच है और ये लिख रहा है एक्स, तो अगर मैं इसको इधर भेजता हूँ ना तो एक्स बट्टे पाँच हो गया, ये नॉर्मली एक्स बट्टे पाँच हो गया बस, इसके अलावा हम इसको और कुछ लिख नहीं सकते। लेकिन और देखो अगर ये दस की पावर माइनस दो होता हमारा और मैं इसको नीचे भेज रहा हूँ तो दस की पावर माइनस दो, तो इसको अपन और क्या लिख सकते हैं, एक्स इंटू दस की पावर प्लस दो, ये ऊपर चला जाएगा। तो हमने इसको सिंपली एक तरफ भेजा तो कैसे भेज दिया हमने कि ये दस की पावर माइनस दो बराबर एक्स है, तो हम इसको लिख सकते हैं वन बराबर एक्स इंटू दस की पावर प्लस दो। तो दस की पावर माइनस दो उधर गया तो किसमें कन्वर्ट हो गया, दस की पावर प्लस दो में कन्वर्ट हो गया। क्लियर है कि नहीं? ऐसे ही जब आप लॉग को इधर भेजोगे ना तो ये दस की पावर माइनस में कन्वर्ट हो जाता है, ये इसकी प्रॉपर्टी होती है। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, माइनस पाँच बराबर log base ten H plus, तो लॉग बेस टेन इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, एच प्लस बराबर दस की पावर माइनस पाँच क्या मोल पर लीटर। क्लियर है भाई? तो एच प्लस आयन अपना आ गया दस की पावर माइनस पाँच मोल पर लीटर। अब क्या निकालना है अपन को, ओ एच माइनस आयन। तो since H plus into O H minus बराबर दस की पावर माइनस चौदह मोल पर लीटर, एच प्लस की पावर कितना है, दस की पावर माइनस पाँच गुणा में ओ एच माइनस बराबर दस की पावर माइनस चौदह, तो ओ एच माइनस बराबर कितना हो गया, दस की पावर माइनस चौदह गुणा दस की पावर प्लस पाँच बराबर दस की पावर माइनस नौ, तो ओ एच माइनस आयन हो गए दस की पावर माइनस नौ मोल पर लीटर।
सारी चीज़ निकल गई हमारी, एक दो तीन चार। लेकिन भैया इतना लंबा करो करने बैठोगे क्या एग्जाम हॉल में? बिल्कुल नहीं। पीएच कितनी है? पाँच। O H, H plus ion कितने हो गए? दस की पावर माइनस पाँच, डायरेक्टली पता है। ये पाँच है तो ये दस की पावर माइनस चार एच प्लस आयन हो गए। और एच प्लस आयन अगर दस की पावर माइनस पाँच है तो ओ एच माइनस कितने हो गए? चौदह में से घटा दो पाँच को, नौ, दस की पावर माइनस नौ। सिंपल, ये तो मैंने आपको कंप्लीट दिखा रखा है, बाकी अपन इस तरह से निकालेंगे। एक क्वेश्चन और बहुत अच्छा सा मैं आपको करवाता हूँ, मैं इसे मिटाता हूँ पहले, आप इसको उतार देंगे भाई। Question number two, if pH of incoming and outgoing water is 5 and 4 respectively, then calculate its average pH if pH is varying linearly with time. Solution. ये कह रहा है कि जो पीएच है, पानी इधर से जा रहा है उधर से आ रहा है और जा रहा है, तो उसकी जो पीएच है इनकमिंग की तो कितनी है? चार, पाँच है, और आउटगोइंग कितनी? चार। तो एवरेज पीएच पूछ रहा है वो। साथ में क्या कह रहा है कि जो चेंज हो रही है ना, मतलब चेंज हो रही है भाई, आ तो रहा था उसकी पाँच थी, जा रहा है उसकी कितनी है? चार, तो चेंज हो रही है। चेंज कैसे हो रही है? लीनियरली। लीनियर का मतलब बिल्कुल स्ट्रेट लाइन कि भाई हर घंटे में इतनी पॉइंट वन चेंज हो रही है इस तरह से, ठीक है ना। कोई ऐसा वेरिएशन नहीं है कि पहले पाँच थी, पाँच से डायरेक्ट चार हुआ है, ऐसे नहीं है, ठीक है ना। तो अपन से यही पूछा है तो अपन किस तरह से निकालेंगे इसको, तो एवरेज से हमारे माइंड में क्या आता है, एवरेज निकलवा रहा है। तो पीएच, एवरेज पीएच कितनी हो गई, पीएच एवरेज पीएच हो गई अपनी पाँच प्लस चार बटे दो बराबर साढ़े चार। बिल्कुल गलत है, ऐसे नहीं निकालते। तो एवरेज पीएच को कैसे निकालते हैं वो देखते हैं अपन। भैया पीएच बता क्या रही है, H plus ion की मात्रा को बता रही है ना। तो अपन सबसे पहले तो इन दोनों के आधार पे H plus ion की मात्रा को निकालते हैं, उन मात्रा को अपन क्या करेंगे, एवरेज निकालेंगे। क्लियर है कि नहीं?
तो पी एच बराबर चार, पी ओ इसको पाँच मान लेते हैं और ये चार। तो यहाँ से आपको पता है H plus कितना है आयन, दस की पावर माइनस पाँच मोल पर लीटर, और यहाँ से H plus ion दस की पावर माइनस चार मोल पर लीटर। ठीक है भाई, तो एवरेज H plus ion कितने हुए, दस की पावर माइनस चार प्लस दस की पावर माइनस पाँच बटे दो। अब ये भैया ऐसे नहीं निकलेगा, आप सोच रहे हो दस की पावर माइनस चार, दस की पावर माइनस पाँच बटे दो कर दें, दस की पावर माइनस साढ़े चार हो जाएगा। नहीं, आप निकाल के देखिए कल से कुछ अलग वैल्यूज आएंगी। ये दस की पावर माइनस चार प्लस में दस की पावर माइनस पाँच, one point one into ten raise to power minus four क्या मोल पर लीटर। अब अपने पास एवरेज H plus ion की मात्रा आ चुकी है। अब मुझे क्या निकालना है, मुझे तो पीएच निकालनी है, और पीएच क्या होती है, पीएच बराबर minus log base ten H plus ion. तो यहाँ पर अपन क्या पुट कर देंगे, H plus ion की मात्रा one point one into ten S power minus four. तो लॉग बेस टेन हो गया अपना one point one into ten raise to power minus four बराबर इतना इंटू में माइनस वन। तो पी एच जो हमारा आया वो कितना आया, थ्री पॉइंट नाइन सिक्स। अब आप देखिए थ्री पॉइंट नाइन सिक्स आई कि नहीं I P H, तो पी एच की वैल्यू कितनी आ गई। तो आपने यहाँ पर क्या रखा, आपने यहाँ पर आपने जो एवरेज H plus ion आए थे, हमारे माइंड में दस के पावर माइनस चार माइनस पाँच करें दस के पावर माइनस साढ़े चार आएगा, नहीं, कितनी आई वैल्यू वन पॉइंट वन दस के पावर माइनस चार। इस वैल्यू को हमने यहाँ पर पुट किया, तब जाकर के हमारी वैल्यू आ गई पी एच। तो पी एच कितनी आई थ्री पॉइंट नाइन सिक्स। तो अब आपको क्लियर है किस तरह से निकालते हैं, ऐसे निकालते हैं। लेकिन अगर ये क्वेश्चन हमारे एग्जाम हॉल में आ गया तो कैसे करेंगे, एग्जाम हॉल में आ गया अगर ये क्वेश्चन तो हम उस तरह से तो कर नहीं सकते हैं कि भाई कैलकुलेटर तो हमारे पास अवेलेबल होगा नहीं, तो हम किस तरह से करेंगे वहाँ पर। तो सिंपल सा इसका तरीका क्या है ये देखिए आप, आपको जो ऑप्शंस मिलेंगे ना वहाँ पर किस तरह के मिलेंगे मैं आपको बता देता हूँ। इसी क्वेश्चन के जो ऑप्शन मिलेंगे कुछ ऐसे मिलेंगे आपको नौ और साढ़े चार ठीक है, और दो और तीन पॉइंट नौ पाँच, इस तरह से ऑप्शंस मिलेंगे आपको। आपको इसमें से देखना है। तो भाई सिंपल सी बात है, ये सोचिए आप, दस की पावर माइनस पाँच है, पाँच का मतलब दस की पावर माइनस पाँच, उसमें आपने आयंस और जोड़ दिए H plus, कितने जोड़ दिए, दस की पावर माइनस चार, तो H plus ion की मात्रा बढ़ी है ना, पहले माइनस पाँच थी, माइनस पाँच में आपने माइनस चार और जोड़ दिए तो H plus ion की मात्रा थोड़ी सी और बढ़ गई। बढ़ गई का मतलब क्या है, बढ़ गई का मतलब ये है कि उसकी पीएच क्या होगी, एसिडिटी बढ़ेगी, पीएच उसकी और घटेगी। तो पीएच घटेगी तो, तो पीएच किससे घट जाएगी, चार से कम आएगी, लेकिन चार से बहुत कम तो नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि इसमें क्या जुड़ रहा है, केवल पाँच, तो चार से जस्ट कम क्या आएगा, तीन पॉइंट नौ पाँच। तो हमें ये तो क्लियर हो ही गया था कि पीएच की वैल्यू अगर आप पाँच और चार को जोड़ रहे हो तो जो मिनिमम है ना उससे कम आएगी। उससे कम क्यों आएगी, क्योंकि देखो ना आप चार जो थी पीएच उसमें आयन कितने थे, ये थे, उसमें अपन ने क्या ये आयन और जोड़ दिया ना, तो जब आयन्स और जुड़ेंगे तो क्या होगा, ऑटोमेटिकली H plus ion की मात्रा बढ़ेगी। H plus ion की मात्रा बढ़ने का मतलब क्या है, एसिडिटी बढ़ेगी। तो चार से क्या है, वैल्यू थोड़ी कम आएगी, और थोड़ी कम वैल्यू आप देख लीजिए उन चारों में से, ठीक है ना, इस तरह से अपन वहाँ पिक करेंगे। तो ये थी अपनी पीएच की बात। तो आज के लिए भाई इतना काफ़ी है। नेक्स्ट लेक्चर में अपन करेंगे लेक्चर नंबर एट में एक तो एल्कलिनिटी और एक हार्डनेस, दोनों को कवर करते हैं। Thank you so much.